Hey beautiful, welcome to my channel. I am Asha. आज मैं आप लोगों के लिए अपने इस वीडियो में लेके आई हूँ Valentine Makeup Look, जो मैंने स्मोकी आईज के साथ क्रिएट किया है विद बोल्ड लिपस्टिक के साथ। अधिकतर स्मोकी आईज के साथ लाइट लिप्स होते हैं, लेकिन मैंने ये एक्सपेरिमेंट किया है। मैंने सोचा क्यों ना वैलेंटाइन डे है तो रेड लिपस्टिक लगाई जाए और रेड टॉप पहना जाए और स्मोकी आईज किया जाए। ये लुक बहुत पसंद आया। आप लोगों का क्या विचार है? अगर आप लोगों को ये लुक मेरा पसंद आता है तो मेरे वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक करना। और ये लुक मैंने तैयार किया है वैलेंटाइन डे के लिए। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं मैंने ये लुक कैसे तैयार किया है। आइए फिर देखते हैं मैंने ये लुक कैसे तैयार किया है।
यहाँ पे सबसे पहले मैं गुड वाइब्स का अर्गन फेशियल ऑयल यूज़ कर रही हूँ, जो कि मैं अपने चेहरे पर गिरा चुकी हूँ, लगा चुकी हूँ। अब इसको अपने फिंगर्स से ब्लेंड करूँगी अपने चेहरे पे। उससे पहले मैंने अपने फेस पे रोज़ वाटर लगा लिया था। उसके बाद मैं ये बायोटिक का आई जेल लगाने जा रही हूँ अपने आइज़ के चारों तरफ, और इसे डैब डैब करते हुए या हल्के हाथों से अपने आँखों पे अच्छे से लगा लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे मिस क्लेयर स्टूडियो परफेक्ट का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, जो कि O2 shade में है। और सच मानिए ये मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। और स्टार्टिंग में थोड़ा सा ऑयल भी निकला था, जैसे कि आप लोगों ने मेरी फिंगर पे देखा होगा, और ये बहुत अच्छा है। और उसके बाद मैं डार्लिंग इज़ाबेल का ये कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, जो कि आजकल मेरा फेवरेट हो रहा है, क्योंकि ये बहुत स्मूथ है और अच्छे से ब्लेंड हो जाता है और ड्राई भी नहीं होता आपके चेहरे पे। आप पूरा लगाने के बाद उसे अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं।
उसके बाद मैं ये ब्यूटी ब्लेंडर से अपने इस कंसीलर को ब्लेंड कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये कितना स्मूथली मेरे चेहरे पे ब्लेंड हो गया है। उसके बाद मैंने मेबलिन न्यूयॉर्क का फिट मी फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ, जिसका नंबर है 230, और ये बहुत ही अच्छा लगा है मुझे फाउंडेशन। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं इसको डैब डैब करके लगा रही हूँ और ब्यूटी ब्लेंडर से ही मैंने इसे ब्लेंड किया है। ये भी एक अच्छा फाउंडेशन है, मुझे काफ़ी पसंद आता है ये। उसके बाद मैंने यहाँ अपने फेस को कंटूर करने के लिए ये ब्राउन फेस पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे एक ब्रश की सहायता से अपने चेहरे पे लगा। यहाँ पे मैंने अपने चेहरे पे अच्छे से कंटूरिंग कर रही हूँ ताकि मेरा चेहरा थोड़ा स्लिम दिखे।
उसके बाद मैंने यूरोप गर्ल पेरिस का ये आईब्रो किट यूज़ कर रही हूँ, जिसमें मैंने लाइट ब्राउन और ब्लैक का इस्तेमाल किया है। मैंने डार्क ब्राउन का इस्तेमाल नहीं किया है। और ये किट नई है, मैं इसे सेकंड टाइम यूज़ कर रही हूँ और मुझे ये किट बहुत पसंद आई, बहुत ज़्यादा। और ये काफ़ी अच्छी है और स्मूथ भी है लगाने में। और ये मेरा आईब्रो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद मैं ये फेस पाउडर लगा रही हूँ। ये फेस पाउडर हिलरी रोडा का है। ये BB powder compact mineral powder है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। और ये डबल डेकर है, I mean double decker से मेरा मतलब है इसमें दो पाउडर हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं मेबलिन न्यूयॉर्क का the nude palette में से, आई शेडो पैलेट में से ये ब्राउन कलर का आई शेडो लगा रही हूँ अपने आँख के सबसे ऊपर। फिर उसके बाद मैं थोड़ा डार्क लगाऊंगी आई शेडो, और फिर उसके बाद मैं थोड़ा सा और डार्क ब्राउन यूज़ करूँगी। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे पहले मैंने लाइट ब्राउन लगाया, फिर डार्क ब्राउन लगाया, और ये मैं दोनों आईज़ पे लगाती जा रही हूँ। और उसके बाद मैंने वही डार्क ब्राउन अपने आईज़ के नीचे लोअर पार्ट में भी लगाया है। फिर यहाँ पे मैंने ब्लैक आई शेडो लगाया है अपने आईज़ के सेंटर वाले पार्ट्स में, जिससे कि मैं अपनी eyes smoky eyes look create कर सकूं। और मैंने ये बहुत अच्छे से लगाया है। इसके बाद मैंने इसको शेप भी दी है ब्लैक ही उससे। और यहाँ पे ये मैं ब्लेंडिंग ब्रश से अच्छे से मिक्स कर रही हूँ इन सभी कलर्स को, I mean eye shadow colours को। आप भी बार बार क्या सोचते होंगे मैं कितना I mean बोलती हूँ, बट क्या करूँ, मुंह से निकलता ही है। इसके बाद मैंने ये फ्लैट ब्रश से जो ट्रायंगल है उससे मैंने इसकी आईज़ की शेप दी है और फिर दोबारा से इसे ब्लेंड कर रही हूँ। और उसके बाद थोड़ा सा ब्लैक आई शेडो मैंने लोअर पार्ट में भी लगाया है आईज़ के। और फिर मैंने ये दोबारा अच्छे से थोड़ा सा और यहाँ पे, यहाँ नहीं, यहाँ पे मैं थोड़ा सा मैंने यहाँ पे गोल्डन टच दिया है अपने आईज़ के सेंटर में। और ये आईब्रो बोन के ऊपर मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ थोड़ा सा। और यहाँ पे मेरा आईज़ मेकअप रेडी हो चुका है। और यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मैंने ऑफ कैमरा अपनी आईज़ लैशेज़, मस्कारा वगैरह लगा लिया है, जो कि ऐसे है। और लाइनर भी लगा लिया है गोल्डन कलर का। और ये थोड़ा सा ख़राब भी हो गया था, तो अब इसमें मैं क्या कर सकती हूँ। और फिर यहाँ पे मैंने फिर से हल्का सा फेस पाउडर से अपना टचअप किया है फेस पे। और उसके बाद मैं ये निविया का लिप बाम लगा रही हूँ, ताकि जब तक मेरे होंठ मॉइस्चर होते हैं तब तक मैं दूसरा मेकअप और कर लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ सिवाना की ब्लश पैलेट ली है, जिसका नंबर 02 है। और मैंने इसमें से पिंक शेड लगाया है, जैसा कि आप देख रहे हैं ये बहुत डार्क लग रहा है, लेकिन ब्रश से ब्लेंड करने के बाद ये बिल्कुल न्यूट्रल हो जाएगा। और मुझे ये बहुत पसंद आई किट। उसके बाद मैंने वेट एंड वाइल्ड का ग्लो Sorry blossom glow highlighter use किया है, जो कि बहुत अच्छा हाइलाइटर है और ये मेरा फेवरेट है, जबकि मैं इसे सेकंड टाइम लगा रही हूँ और ये मेरा फर्स्ट टाइम में ही फेवरेट हो गया था। उसके बाद मैं सिवाना वाले किट में से ही हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ अपने आइज़ के कॉर्नर में लगाने के लिए, जैसा कि आप देख रहे हैं। और यही चीज़ मैंने थोड़ा सा अपने आउटर कॉर्नर में भी लगाया है। और यहाँ पे मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ आउटर कॉर्नर पे और ये मेरे आइज़ का मेकअप कंप्लीट हो चुका है। मैंने हाइलाइटर लगा लिया है, लैशेज़ लगा ली हैं, मस्कारा लगा लिया है, ब्लशर लगा लिया है, बस लिपस्टिक रह गई है। तो लिपस्टिक यहाँ पे मैं सिंपली प्रिटी का रेड कलर की लिपस्टिक लगाऊंगी, जो कि एक बहुत अच्छा शेड है और मुझे पसंद भी है, बट इसको मैं कभी-कभी लगाती हूँ, ज़्यादा नहीं लगा पाती हूँ। और यहाँ पे गाना आ रहा था ओ भंवरे, <laughs> मैं वही गा रही थी और डांस कर रही थी <laughs> जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, और अपना मेकअप भी कर रही थी। तो यहाँ पे मैंने लिपस्टिक को फाइनल टचअप दिया है और ये मेरी लिपस्टिक भी लग जाएगी और ये लग चुकी, जैसा कि आप देख रहे हैं। और मैं रेडी हो चुकी हूँ, बस मेरे बाल बनाने रह गए हैं। तो चलिए फिर जल्दी से बाल बना लेते हैं। और यहाँ पे मैं बिल्कुल रेडी हो चुकी हूँ। देखिए मेरा मेकअप कैसा लगा आप लोगों को, पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पे मैंने ये लाइट एसेसरीज़ पहनी है, ये हैवी सा इयरिंग पहना है जो कि मुझे बहुत पसंद आया है। और ये मेरा फाइनल लुक है।
कैसा लगा आप लोगों को मेरा ये Valentine makeup look? अगर आप लोगों को मेरा ये लुक पसंद आता है तो ज़रूर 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 लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, और अपने फैमिली फ्रेंड्स को भी बोलिए इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और मेरे कमेंट्स बॉक्स में मुझे कमेंट्स करना ना भूलें। कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताना, आप लोगों का कमेंट्स मुझे मोटिवेट करता है एक नया वीडियो बनाने के लिए, कुछ नया करने के लिए। तो मैं चाहती हूँ आप लोग मुझे ऐसे ही कमेंट्स करते रहें, मेरे वीडियो को लाइक करते रहें। और चलिए फिर मैं आपसे बाद में मिलती हूँ अपने एक और नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Take care, love you, Love you, see you, bye, take care. और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा <laughs> ज़रूर। Bye, take care.